नमस्कार दोस्तों, मैं चंदन कुमार एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Sahosoft solutions पर, और आप देख रहे हैं हमारा Angular Live Project Training का सीरीज। दोस्तों, जैसा कि पिछले वीडियो में हमने ये डिस्कस किया था कि इस सीरीज में हम क्या करने जा रहे हैं, कौन सा प्रोजेक्ट बनाने जा रहे हैं, प्रोजेक्ट का मोटिव क्या होगा, कौन-कौन सा फंक्शनैलिटी हम यूज करने जा रहे हैं इस, इस प्रोजेक्ट में, सारा चीज़ हमने पिछले वीडियो में डिस्कस कर रखा है और क्या-क्या होने वाला है सब कुछ हमने डिस्कस कर रखा है। अगर आपने इस सीरीज का पहला वीडियो नहीं देखा है तो आप जरूर एक बार विजिट करें, क्योंकि वहां से आपका कंसेप्ट क्लियर होगा कि हम क्या-क्या करने जा रहे हैं। दोस्तों, इस सीरीज में हम लाइव प्रोजेक्ट बनाएंगे, मीन्स एक प्रोजेक्ट पर काम करेंगे, लास्ट में उसको लाइव सर्वर पर डिप्लॉय भी करेंगे और इसमें सारे फंक्शनैलिटी हम यूज करने वाले हैं, जैसे कि राउटिंग, नेविगेशन, लॉगिन, लॉगआउट और वेब एपीआई और डेटाबेस से कनेक्टिविटी, मीन्स कि एवरीथिंग हम इसमें यूज करने जा रहे हैं। मीन्स कि ये सीरीज देखने के बाद आप किसी भी एंगुलर प्रोजेक्ट पर काम कर सकते हैं या खुद का भी एंगुलर प्रोजेक्ट बना सकते हैं, लाइव पर डिप्लॉय कर सकते हैं। इसलिए हम इस सीरीज में एकदम बेसिक से स्टेप बाय स्टेप समझने जा रहे हैं। और आज का वीडियो दोस्तों इस पर फोकस करेगा कि हम प्रोजेक्ट का सेटअप कैसे क्रिएट करेंगे, मीन्स कि अपने सिस्टम पर हम कैसे इन्वायरमेंट क्रिएट करेंगे, हमें क्या क्या इंस्टॉल करना होगा और उसके बाद हम प्रोजेक्ट कैसे क्रिएट करेंगे, इन सारे चीज़ों को हम फोकस करने वाले हैं इस वीडियो ट्यूटोरियल में। दोस्तों, आपको बताते चलूं कि ये जो सीरीज है एंगुलर 2 और इससे एबव, मीन्स कि एंगुलर 2 और उसके बाद जितनी वर्जन आए हैं सबके लिए एप्लीकेबल होगा। सारे वर्जन में आप ये सीरीज देखकर अपना प्रोजेक्ट बना सकते हैं। दोस्तों, इससे पहले कि मैं इस वीडियो ट्यूटोरियल का स्टार्ट करूं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल की आइकन क्लिक कर लें, ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके यूट्यूब ऐप और ईमेल में मिलती रहे। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो ट्यूटोरियल को। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हमारा वेबसाइट है जहां पर हम डेली अपडेट डालते रहते हैं, sahosoft tutorials dot com, जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप इजीली विजिट कर सकते हैं। दोस्तों, यहां पर एंगुलर प्रोजेक्ट के मेनू पर क्लिक करेंगे और इसके बाद ये आपको Angular project training का जो हमारा पेजेज हैं वहां पर लेकर जाएगा। जैसा कि पिछले वीडियो में हमने प्रोजेक्ट ओवरव्यू के बारे में देखा था डिटेल्स में और हमने प्रैक्टिकली भी देखा था। आज दोस्तों हम फोकस करने वाले हैं प्रोजेक्ट सेटअप पर, मीन्स कि हम अपने सिस्टम पर किस तरीके से प्रोजेक्ट सेटअप करेंगे, कौन-कौन सा चीज़ इंस्टॉल करना होगा। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर एंगुलर 7 का प्लेलिस्ट या एंगुलर 5 का प्लेलिस्ट देख रखा है तो आपने प्रोजेक्ट इन्वायरमेंट जरूर सेटअप किया होगा, मीन्स कि अपने सिस्टम पर क्या क्या इंस्टॉल करना होगा वो सारी चीज़ें आपने देखा होगा उस प्लेलिस्ट में। मैं इस सीरीज में भी इसलिए बता रहा हूँ कि हमारा मोटिव है कि हम बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे, ताकि अगर ये सीरीज आप फॉलो करते हैं तो आप अपने सिस्टम पर इजीली Live project क्रिएट कर सकते हैं, बना सकते हैं, डिप्लॉय कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे कि हमें प्रोजेक्ट सेटअप करने के लिए अपने सिस्टम पर क्या क्या इंस्टॉल करना होगा। जैसे ID for writing your code means कि हम वीएस कोड पर काम करेंगे। मीन्स कि आपको सबसे पहले तो आपको अपने सिस्टम पर वीएस कोड होना चाहिए। कैसे इंस्टॉल करना होगा वो भी मैं अभी बताता हूँ। उसके बाद आपके सिस्टम पर Node JS, this is the mandatory, ये जरूर होना चाहिए। नोड जेएस रहेगा तभी आप एंगुलर की कोडिंग कर पाएंगे। और उसके बाद एनपीएम इंस्टॉल करना होता है। उसके बाद जैसे नोड इंस्टॉल करेंगे तो एनपीएम का एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाता है। वहाँ पर एक कमांड होता है एन, एनपीएम इंस्टॉल, जो कि मैं आगे बताऊंगा। उसको इंस्टॉल करेंगे तो आपके सिस्टम पर एनपीएम इंस्टॉल हो जाएगा, जो कि सीएलआई होता है, एंगुलर सीएलआई। उसके बाद मैं दिखाना चाहता हूं आपको कि कैसे इंस्टॉल करेंगे वीएस कोड। आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे code dot visual studio dot com पर, और उसके बाद ये स्टेप वन में क्या करना है, नेक्स्ट नेक्स्ट करके ये सारी चीज़ें अगर आप इस वेबसाइट पर जाते हैं तो इस वेबसाइट से सारी चीज़ें आप फॉलो कर सकते हैं और इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इस चीज़ों पर मैं ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि आपको ऑलरेडी पता होगा। अगर नहीं होगा तो आप इस वेबसाइट पर आकर एक एक चीज़ें स्टेप बाय स्टेप देख सकते हैं और अपने सिस्टम पर वीएस कोड इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों तो जैसे ही आपके सिस्टम पर वीएस कोड इंस्टॉल हो जाएगा, उसके बाद अगला स्टेप आपका होगा नोड जेएस इंस्टॉल करना होगा। नोड जेएस के भी वेबसाइट वहां पर जाएंगे, वहां से आप डाउनलोड करेंगे और नोड जेएस आप यहां से इंस्टॉल कर लेंगे। ये भी स्टेप बाय स्टेप हमने यहां पर बता रखा है, आप यहां से इसको फॉलो कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जैसे ही नोड जेएस इंस्टॉल हो जाएगा उसके कमांड पर जाएंगे, आप चेक कर सकते हैं node dash V means V means version बता देगा कि आपके सिस्टम पर कौन सा नोड इंस्टॉल हो गया है। उसके बाद जो मेन चीज़ है दोस्तों एनपीएम इंस्टॉल करने का, मीन्स कि आपके अगर सिस्टम पर एनपीएम इंस्टॉल है तो उसको भी आप चेक करेंगे एनपीएम भी करके या चेक कर लेंगे। मीन्स जैसे ही नोड जैसे इंस्टॉल करते हैं आपका एनपीएम इंस्टॉल हो जाता है। उसके बाद सीएलआई इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर npm install dash G Angular C L I ये कमांड होता है। जैसे ही आप ये कमांड आपके टर्मिनल में चलाएंगे तो आपके सिस्टम पर एंगुलर सीएलआई इंस्टॉल हो जाएगा। तो राइट, तो उसके बाद दोस्तों मीन्स कि आपका सिस्टम रेडी हो चुका है कोड करने के लिए। इतना चीज़ें जब इंस्टॉल कर लेते हैं, पहली चीज़ की वीएस कोड इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद नोड जेएस इंस्टॉल करेंगे। नोड जेएस जैसे इंस्टॉल करेंगे तो आपके सिस्टम में एनपीएम इंस्टॉल हो जाता है। उसका भी चेक करने के लिए यहाँ पर एनपीएम डैश भी करेंगे तो आपको सिस्टम बता देगा। ये दोस्तों यहाँ पर ये जरूरी नहीं है कि आपको 5.6.0 ही दिखे, आपका लेटेस्ट जो इंस्टॉल होगा वो दिखेगा आपको वहाँ पर। नोड का भी यहाँ पर देख सकते हैं कि ये वर्जन बता देगा। उसके बाद अगला स्टेप होगा आपको कि एनपीएम इंस्टॉल करेंगे सीएलआई के लिए npm install dash G means globally install कर रहे हैं। उसके बाद इसको चेक करने के लिए एनजी डैश we करेंगे तो ये बता देगा। ये अगर स्क्रीन आता है आपके पास तो मीन्स कि you have installed Angular CLI on your system. Means कि जैसे ही आप ये स्क्रीन देखेंगे अपने सिस्टम पर, ये कमांड चलाने के बाद आप समझ जाइए कि आपके सिस्टम पर एंगुलर इंस्टॉल हो चुका है। तो उसके बाद दोस्तों अब बात आती है प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए। तो प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए मैं अभी क्रिएट करके दिखाऊंगा अभी प्रैक्टिकली। यहाँ पर एनजी न्यू सोहोसॉफ्ट करेंगे तो आपका प्रोजेक्ट क्रिएट होगा, मीन्स कि एनजी न्यू करने के बाद ये सोहो सॉफ्ट नेम से हम लोग प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे। उसके बाद दोस्तों अगर आप Angular 7 पर काम कर रहे हैं तो आपके पास कुछ क्वेश्चंस के ऑप्शन आएंगे कि राउटर मॉड्यूल आपको इंस्टॉल करना है कि नहीं, राउटिंग मॉड्यूल। उसके बाद अगर येस नो कर देते हैं, येस कर लेंगे तो आपके राउटिंग का एनवायरनमेंट सेटअप कर देगा आपके इस प्रोजेक्ट में। उसके बाद अगेन एक क्वेश्चन आता है कि कौन सा सीएसएस आप इंस्टॉल करना चाहते हैं, सेटअप करना चाहते हैं। तो यहाँ से एरो की से आप कोई भी सीएसएस आप लगा सकते हैं अपने इस प्रोजेक्ट में। उसके बाद दोस्तों जैसे ही हो जाएगा तो आप इस फोल्डर के अंदर जाएंगे और ng serve dash dash open करेंगे तो आपके सिस्टम पर ये कंपाइल हो जाएगा और बाय डिफॉल्ट जो होता है लोकल होस्ट 4200 पर ये रन कर जाएगा। जैसे ही रन करेगा तो आप देख पाएंगे कि इस तरीके का दिखेगा। तो ये कैसे कैसे होता है, चलिए हम स्टेप बाय स्टेप अब प्रैक्टिकली करके देखते हैं। चलिए चलते हैं वीएस कोड में। तो दोस्तों ये है वीएस कोड जहां पर हम प्रोजेक्ट क्रिएट करने जा रहे हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा कि व्यू के अंदर जाएंगे और इंटीग्रेटेड टर्मिनल्स को ओपन करेंगे। जैसे ही टर्मिनल ओपन होगा उसके बाद हम देखिए यहाँ पर आ गया टर्मिनल। तो अभी हम इस फोल्डर के अंदर है, हमें प्रोजेक्ट फोल्डर के अंदर क्रिएट करना है। तो क्या करेंगे, सी डी डैश डैश, तो एक फोल्डर बैक जाएगा। ये देखिए हम प्रोजेक्ट्स के अंदर आ गए और यहाँ पर हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर हम एन जी न्यू जो कि कमांड होता है कोई भी प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए, एन जी न्यू और प्रोजेक्ट का नाम लिख लेंगे सोहो। किसी भी नेम से आपको जो भी जिस नेम से आपको करना होगा उस नेम से आप क्रिएट करेंगे। जैसे इंटर करूंगा तो दोस्तों यहाँ पर एक क्वेश्चन आएगा कि आप इस प्रोजेक्ट में राउटिंग इनेबल करना चाहते हैं, मीन्स कि राउटिंग का कंसेप्ट जो इन्वायरमेंट है सेटअप करना चाहते हैं, तो यस या नो करना होता है। तो थोड़ा सा ये टाइम लेता है। उसके बाद एक क्वेश्चन आएगा, तो ये इस तरीके से क्वेश्चन पूछेगा कि मीन्स कि do you like to add Angular routing, तो आप यहाँ पर वाई कर लीजिएगा और इंटर हिट कीजिएगा। उसके बाद देखिए फिर क्वेश्चन आया कि which style sheet format you like to use, तो यहाँ पर आप एरो की से जो आपका सिस्टम में होगा कीबोर्ड में एरो की से इसको जो भी सी एस एस इंस्टॉल करना होगा आप वो कर लेंगे। तो जिस सी एस एस को रखना होगा उसके बाद इंटर करेंगे हिट, तो उसके बाद क्या होगा कि अब आपके सिस्टम में ये प्रोजेक्ट क्रिएट करना होना स्टार्ट हो जाएगा। थोड़ा सा टाइम लगता है, थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे क्योंकि इसमें बहुत सारे फाइल क्रिएट होता है, एंगुलर को सपोर्टिंग फाइलें होती हैं। तो जैसे ही क्रिएट हो जाएगा तो यहाँ पर सक्सेसफुली दिखा देगा कि प्रोजेक्ट क्रिएट हो गया। उसके बाद उस फोल्डर के अंदर हम जाएंगे और उसको एनजी सर्व करके देखेंगे। तो ये क्रिएट हो चुका हो रहा है, थोड़ा सा वेट करेंगे हम। तो दोस्तों ये प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है। अब अगला स्टेप क्या है दोस्तों, इस प्रोजेक्ट को हमें कंपाइल करना है और ब्राउजर में देखना है। तो इस प्रोजेक्ट को कंपाइल करने के लिए सबसे पहले हम उस फोल्डर में जाएंगे जहां पर ये प्रोजेक्ट क्रिएट हुआ है। तो उस फोल्डर में जाने के लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, सीडी और उस फोल्डर का नेम देंगे, मीन्स कि उस प्रोजेक्ट का नेम देंगे। उसी जिस नेम से हमने प्रोजेक्ट क्रिएट किया उसी नेम से हमारा फोल्डर क्रिएट होता है। तो हम क्या करेंगे, सोहो साहोसॉफ्ट लिखेंगे। उसके बाद जैसे इंटर हिट करेंगे तो उसके बाद ये क्या करेगा, यहाँ पर हम हमने क्या लिखा, स्पेलिंग मिस्टेक कर दिया। यहाँ पर साहोसॉफ्ट लिखना है हमको, S A H O S O F T. इससे पहले हम सी डी लिखते हैं, सी डी। इसके बाद इंटर हिट करेंगे तो ये हमें उस फोल्डर के अंदर ले जाएगा। देखिए उस फोल्डर के अंदर हम आ गए। उसके बाद हम क्या करेंगे, एन जी सर्व, और उसके बाद एन जी सर्व भी करेंगे तो आपका प्रोजेक्ट क्रिएट, अ, कंपाइल हो जाएगा, बट हमें ब्राउजर में जाकर मैनुअली टाइप करना होगा। लोकल होस्ट 4200 का जो पोर्ट होता है टाइप करना पड़ेगा। अगर हम डैश डैश ओ या ओपन लिख देते हैं तो डायरेक्टली जैसे ही कंपाइल होगा अपने आप ब्राउजर में इसको ओपन कर देगा। तो इस पर हम इंटर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा ये टाइम लेता है। उसके बाद क्या करेगा कि हमारे इस प्रोजेक्ट को कंपाइल कर देगा और जो बाय डिफ़ॉल्ट इसका पेज होता है वो हमारे ब्राउजर, ब्राउजर में अपने आप ओपन हो जाएगा। तो ये कंपाइल हो रहा है, थोड़ा सा टाइम लगता है। तो दोस्तों ये कंपाइल होकर बाय डिफ़ॉल्ट जो इसका पोर्ट होता है लोकल होस्ट 4200 यहाँ पर ओपन कर दिया। बाय डिफ़ॉल्ट ये पेज ओपन होता है। कोई भी प्रोजेक्ट आप क्रिएट करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट इसी तरीके से पेज, पहला पेज ओपन होता है। तो ये होता है प्रोजेक्ट सेटअप, मीन्स कि हमने अभी प्रोजेक्ट क्रिएट कर दिया। आप यहाँ पर देखेंगे तो कंपाइल हो चुका है। तो दोस्तों अगला जो वीडियो होगा उसमें हम क्या करेंगे कि बूट स्ट्रैप को इंटीग्रेट करेंगे। मीन्स कि अगला वीडियो हमारा बूट स्ट्रैप इंटीग्रेशन पर फोकस करेगा। उसमें हम क्या करेंगे कि इस प्रोजेक्ट में साहोसॉफ्ट जो प्रोजेक्ट हम बनाने जा रहे हैं इसमें हम बूट स्ट्रैप को इंटीग्रेट करेंगे और बूट स्ट्रैप को कैसे यूज करेंगे ये सारी चीज़ें हमें देखना है आगे आने वाले वीडियोज में। उसके बाद हम स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ों को फॉलो करेंगे। तो दोस्तों बूट स्ट्रैप हम इसलिए इस प्रोजेक्ट में यूज कर रहे हैं कि हम इस प्रोजेक्ट को बिल्कुल रिस्पॉन्सिव बनाएंगे। मीन्स कि किसी भी स्क्रीन पर आप ओपन करेंगे तो एज it is अच्छे से ओपन होगा। तो इससे क्या होगा कि आपको बूट स्ट्रैप का भी नॉलेज हो जाएगा कि बूट स्ट्रैप में हम कोडिंग कैसे करते हैं, क्या करते हैं। तो दोस्तों चलिए अगले वीडियो में मिलेंगे हम अगले टॉपिक के साथ, जिसमें हम बूट स्ट्रैप इंटीग्रेशन का वीडियो लेकर आएंगे। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।